हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, एक क्वेश्चन है square root of 5.76, यानी कि पाँच दशमलव सात छः का vargmul निकालना है, ठीक है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये मेरे एक व्यूअर ने मुझे भेजा है और हम देखेंगे कि ये क्वेश्चन कितना ही आसान है। थोड़ा सा दिक्कत आती है, लेकिन आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है square root of 5.76 या फिर 5.76 का vargmul क्या होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है हम लॉन्ग division method से या फिर division method से फाइंड करेंगे। तो फिर पहले तो देखो, जो लॉन्ग division method होता है उसके लिए हमें ऐसे एक टेबल सॉरी एक लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है, फिर यहाँ पर ऐसे ड्रॉ करना है। उसके बाद ये जो नंबर दिया है इसको हमें ऐसे राइट करना है 5.76। अब जो नियम होता है वो ये होता है कि आपको राइट साइड से इधर से ऐसे दो दो के पेयर बनाने होते हैं। पेयर का मतलब होता है दो नंबरों का समूह। तो यहाँ पर दो नंबर के ऊपर ऐसे लाइन बनानी है, मतलब ये एक पेयर हो गया। अब यहाँ पे देखो पेयर बन नहीं रहा है, फाइव अकेला है, तो उसके लिए यहाँ पर हम जीरो लगा देंगे आगे। अब ये भी पेयर में हो गया और ये भी पेयर में हो गया। अब जब ये दोनों पेयर में हो गए तो हमें क्या करना है, ये देखना है कि जो फाइव है यानी कि जो पहला पेयर है, देखो ये हमारा पहला पेयर हो गया और ये हमारा दूसरा पेयर हो गया। तो हम देखेंगे जो हमारा पहला पेयर है वो किस नंबर के स्क्वायर में आता है। तो या तो स्क्वायर इक्वल होना चाहिए या तो स्क्वायर लेस होना चाहिए। तो अभी देखो वन का स्क्वायर कितना होता है वन, और टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, और थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन। अभी देखो नाइन फाइव से ज़्यादा है, नाइन फाइव से ज़्यादा है, तो ये नहीं लेना है हमें। अभी ये सबसे छोटा है और इससे जस्ट छोटा ये है, तो ये वाला हम नंबर लेंगे। नंबर कौन सा लेंगे, टू स्क्वायर फोर। नंबर क्या लेंगे, टू स्क्वायर फोर। तो अभी ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा बनेगा डिविडेंड, मतलब ये आएगा फाइव के नीचे। और ये वाला जो हिस्सा है टू, इधर क्या है हमारे पास टू, ये बनेगा हमारा डिवाइजर। यानी कि जो square root बनता है वो डिवाइजर बनता है और जो स्क्वायर नंबर बनता है वो डिविडेंड बनता है, ठीक है। तो इधर वाला नंबर हम इधर रखेंगे और ये वाला जो नंबर है डिवाइजर यानी कि ये वाला टू, इसको हम इधर राइट करते हैं। और जो चीज़ हम यहाँ पे राइट करते हैं वही चीज़ हम क्वाशिएंट में भी राइट करते हैं और फिर यही नंबर हम यहाँ पर ऐड भी करते हैं, ठीक है। मतलब इसको यहाँ पर ऐसे ऐड करते हैं। फिर ये जो फोर आता है इसका स्क्वायर वो हम यहाँ पे राइट करेंगे, लेकिन कैसे राइट करेंगे, जीरो फोर करके राइट करेंगे।
फिर हम इसको ऐसे माइनस कर देंगे तो माइनस करने पे हमारे पास बचेगा ज़ीरो वन। कितना बचेगा? ज़ीरो वन बचेगा। अब क्या होता है कि जैसे अगर आपको अगला पेयर राइट करना है और पहले डेसिमल है तो सबसे पहले आप यहाँ पर डेसिमल को लगाओ, ठीक है? उसके बाद ये पूरा ही नंबर नीचे उतरेगा, ऐसा नहीं होगा कि सेवन उतरेगा, सिक्स नहीं उतरेगा, दोनों ही नंबर सेवन सिक्स नीचे राइट किया जाएगा, मतलब ये पूरा पेयर ही नीचे राइट किया जाएगा, ऐसे सेवेंटी सिक्स, ठीक। अब यहाँ पर देखो इनको जब ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा फोर, लेकिन ऐसे लिखेंगे कि यहाँ पर एक नंबर लिखने के लिए जगह बची रहेगी, है ना। We left a space in the right side of the number to fill another number. अब नंबर कौन सा फिल करेंगे, जैसे मान लो हमने यहाँ पर फोर के जगह पे कुछ फिल करना है तो जो यहाँ पर हम फिल करेंगे उसी से यहाँ पे मल्टीप्लाई भी करेंगे। सपोज कर लो कि आप यहाँ पर एक्स फिल करते हो तो आप एक्स से मल्टीप्लाई भी करोगे, इसका रिजल्ट कितना आना चाहिए, ये जो 176 है या तो इसके इक्वल आना चाहिए और या तो इससे कम आना चाहिए। तो अभी हम देखो क्या करेंगे, पहले मैं आपको ऐसे ही करके बताता हूँ। जैसे मान लो हम लोग यहाँ पर वन लेते हैं और वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो 41 आएगा ना, 41 वन जा 41 तो बहुत छोटा है, तो क्या करेंगे फिर टू लेकर के चेक करेंगे, तो टू टू जा फोर और टू फोर जा एट, देखो एट्टी फोर भी बहुत छोटा है तो इसको भी इसका अगला नंबर लेंगे, जैसे कि टू लिया था तो इस बार कितना लेंगे थ्री, तो थ्री थ्री जा मल्टीप्लाई करेंगे नाइन हो जाएगा और थ्री फोर जा कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा। ये भी अभी छोटा है लेकिन ये काफ़ी पास दिख रहा है, तो क्या करेंगे इसको मिटाएंगे नहीं, इसका अगला नंबर मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे और चेक करेंगे क्या ये बड़ा तो नहीं हो रहा है। फोर फोर जा सिक्सटीन वन कैरी, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवनटीन। तो अभी आप देखो कि जब आपने यहाँ पर फोर रखा और फोर से मल्टीप्लाई किया तो वन सेवेंटी सिक्स से पूरा पूरा आ गया, तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर ये ज़्यादा आता तब उस केस में आप ये वाला करते, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या रखने पर वन वन सेवेंटी सिक्स आया, तो यहाँ पर फोर रखने पर वन सेवेंटी सिक्स आ गया, तो ये यहाँ पर रखेंगे और यही फोर यहाँ पे भी राइट करेंगे। चूंकि यहाँ पे रिमाइंडर हमारा जीरो हो गया, तो जिस स्टेप पर रिमाइंडर जीरो होता है उसी स्टेप पे क्वाशिएंट हमारा आंसर होता है। तो ये हमारा क्वाशिएंट है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा square root of five seven point five point seven six is equal to two point four. इतना अगर समझ में आ गया हो तो इस क्वेश्चन को राइट डाउन कर लें, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर भी कर लें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।